Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं करवाने जा रही हूँ टेंथ क्लास हिस्ट्री का लेसन नंबर सेकंड के important textual questions. Question number first है हमारा, explain why growth of nationalism in the colonies is linked to an anti colonial movement. कैसे हम जो कॉलोनीज में nationalism की ग्रोथ हुई थी उसको एंटी कॉलोनियल मूवमेंट्स के साथ लिंक करेंगे। ठीक है, अब nationalism एक ऐसी फीलिंग होती है, nationalism एक ऐसी भावना होती है जिसमें क्या होता है कि सभी लोग एक दूसरे के साथ कंबाइन हो जाते हैं, जितनी भी कंट्री के नागरिक हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं और एक सिंगल होल होते हैं। ठीक है, ये एक पर्टिकुलर सेंटिमेंट होता है जो लोगों को आपस में बांधे रखती है, नो मैटर कि वो किस धर्म, किस जाति, किस भाषा और किस इतिहास से, किस हिस्ट्री से बिलोंग करते हैं। ठीक है, ये एक स्ट्रॉन्ग सीमेंटिंग फोर्स होती है जो सभी तरह के लोगों को आपस में जोड़े रखती है और वो लोग अपने आप को आइडेंटिफाई करते हैं कि वो एक ही हैं। ठीक है, वो लोग ये शुरू कर देते हैं महसूस करना कि वो आपस में common political, social, economic system को शेयर कर रहे हैं और उनकी जो एस्पायरेशंस हैं वो भी कॉमन है। अब जितनी भी कॉलोनीज थी संसार में, जितनी भी कॉलोनीज थी संसार में और जो साम्राज्यवादी पावर्स थी वो क्या करती थी, उन कॉलोनीज के लोगों को एक्सप्लॉइट करती थी सोशली, रिलीजियसली, इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली। ठीक है, जो साम्राज्यवादी पावर्स थी वो हमेशा क्या करती थी, लोगों को एक्सप्लॉइट करते थे, जिसके कारण क्या हुआ, लोगों में nationalism की भावना उत्पन्न हुई और लोगों ने मिलकर क्या किया, मूवमेंट्स को लॉन्च करे इन उपनिवेशवादियों के खिलाफ। ठीक है, अब इन्होंने डिफरेंट ग्रुप्स के जो लोग थे और डिफरेंट क्लासेस के जो पीपल्स थे उनको आपस में एक कर दिया और उन्होंने मिलजुल कर कॉमन स्ट्रगल करा आज़ादी के लिए। ठीक है, अब जब नेशनल मूवमेंट शुरू हुआ था तो बहुत ही कम लोगों ने इसको शुरू किया था। ठीक है, स्टार्टिंग में जब नेशनल मूवमेंट शुरू हुआ तो स्टार्ट किन के द्वारा किया गया, बहुत ही कम लोगों के द्वारा। लेकिन बाद में क्या हुआ, जैसे जैसे लोगों में क्रेविंग आना शुरू होगी, लोगों में नीड, लोगों को ज़रूरत लगना शुरू होगी कि वो अपने आप को आज़ाद करवाएं अंग्रेज़ों से, बाहरी शक्तियों से, तो सभी लोगों ने मिलजुल कर क्या किया, डिफरेंट डिफरेंट वे से क्या किया, कोशिश करी कि वो अपने आप को क्या करवाएं, अंग्रेज़ों से आज़ाद करवाएं। इसीलिए हम कह सकते हैं कि जैसे कॉलोनीज़ में देश के लिए प्यार, nationalism की भावना उत्पन्न हुई, तो ये साम्राज्यवादी जो उपनिवेशवादी थे इनके खिलाफ एक मूवमेंट के रूप में उभर कर सामने आई। Thank you.